नमस्कार प्रिय दर्शकों, मैं Acharya ashish semwal आपके चैनल Astro kalganana में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। प्रिय दर्शकों, आज मैं आपको बताने जा रहा हूं शनि का राशि परिवर्तन 2023 मकर राशि वालों के लिए कैसा रहेगा। मकर राशि वालों, आपके लिए खुशखबरी ये है कि 17 जनवरी 2023 को शनि ग्रह आपके राशि से द्वितीय भाव यानी कि धन भाव में गोचर करेंगे, स्थिर भाव, स्थिर लक्ष्मी के भाव में गोचर करेंगे, वाणी के भाव में, कुटुंब के भाव में जब गोचर करेंगे आपके लिए क्या शुभ संकेत है। और ऊपर से शनि की साढ़े साती की तृतीय चरण आपके ऊपर प्रारंभ हो जाएगा। ये तृतीय चरण, अंतिम का चरण आपको क्या फल देगा 2023 में, पूरा साल 12 महीने 365 दिन कैसा रहेगा मकर राशि वालों के लिए शनि का ये राशि परिवर्तन, इस पर मैं चर्चा करने वाला हूं आज। कैरियर की दृष्टि से, भाग्य की दृष्टि से, कार्य क्षेत्र, व्यवसाय, रोजगार, दाम्पत्य जीवन, स्वास्थ्य, संतान को लेकर के, कर्जे को लेकर के, भूमि भवन वाहन के सुख को लेकर के, माता के पिता के स्वास्थ्य को लेकर के, और भाइयों कुटुंब परिवार में कैसा रहेगा, अपने लिए यात्राओं संबंधित कैसा रहेगा 2023 मकर राशि वालों के लिए। प्रिय दर्शकों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर दे, लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, बेल आइकन को प्रेस करना न भूलें। प्रिय दर्शकों, जो मैं ये राशिफल बता रहा हूँ ये चंद्र राशि के आधार पर, यानी कि आपकी जन्म पत्रिका, जन्म कुंडली की जो राशि हो उस राशि के आधार पर। अगर आपको अपनी जन्म पत्रिका की राशि पता नहीं है तो आप अपने नाम राशि पर इसको घटित कर सकते हैं। और साथ में अगर जिन जातकों का मकर लग्न भी है वो भी अपने ऊपर इसको घटित कर सकते हैं। देखिए, अगर आपकी राशि कोई कुछ और है और लग्न कुछ और है तो प्रभाव जो मैं बताऊंगा इसके आधार पर कुछ न कुछ परिवर्तन होता है। और अगर आपके ऊपर शुभ ग्रह की दशा चल रही है, भाग्य की दशा चल रही है, लग्नेश की दशा चल रही है, पंचमेश की दशा है, कर्मेश की दशा चल रही है, और शनि ग्रह आपकी कुंडली में अच्छी अच्छे योग में है, यानी कि विष योग में नहीं है, या शनि की दृष्टि चंद्रमा पे नहीं पड़ती है, या शनि ग्रह वक्री नहीं है, तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा शनि की साढ़े साती। लेकिन जिन कुंडलियों में शनि ग्रह अच्छी अच्छे भाव में नहीं है, पाप पाप मध्यत्व में है, या पाप ग्रहों के साथ है, अच्छी युति में नहीं है, या अष्टमेश की दशा चल रही है, सप्तमेश की दशा चल रही है, द्वितीय की दशा चल रही है, तृतीय की दशा चल रही है, तो उनके लिए कहीं ना कहीं दिक्कत कारक रहती है शनि की साढ़े साती, उलझने लेके आती है।
तो ये जो राशिफल है मैं उसको प्रारंभ करता हूं, कैसा रहेगा मकर राशि वालों के लिए शनि का ये परिवर्तन। शनि का परिवर्तन आपकी राशि से या आपके लग्न से द्वितीय भाव में होने जा रहा है। द्वितीय भाव है कुटुंब का, स्त्री लक्ष्मी का, वाणी का, पैतृक प्रॉपर्टी का और मुख का, यानी कि चेहरे का, खान पान का। तो आपको स्त्री लक्ष्मी मिलने वाली है 2023 में। पैतृक संपत्ति से लाभ रहेगा, कैरियर की दृष्टि से बढ़िया रहेगा आपके लिए, क्योंकि आपके राशि के मालिक जब धन भाव में जाते हैं तो धनवान योग बनता है। तो शनि ग्रह अब आपको धनवान बनाने वाले हैं मकर राशि वालों। लेकिन तब भी बशर्ते भी जब भी शनि की साढ़े साती जिस राशि पर रहती है तो मानसिक तनाव तो रहता ही है, क्योंकि शनि का जब आपकी राशि से द्वितीय भाव में गोचर होगा, कुंभ राशि में 17 जनवरी 2023 को गोचर करेंगे, तो आप पर शनि ग्रह स्वर्ण का पाया आपको प्राप्त होगा मकर राशि वालों। जो स्वर्ण का पाया जो अच्छा नहीं माना जाता है, यानी कि उलझने जीवन में आती है, तनाव जीवन रहता है और चिंता, चिड़चिड़ापन, टेंशन शनि की साढ़े साती देती है। लेकिन मैंने बताया जिनकी कुंडलियों में अच्छे योग में शनि ग्रह होंगे उनके लिए चिंता करने वाली बात नहीं है, क्योंकि शनि की जो ये प्रिय राशि है मकर राशि और कुंभ राशि, और ऊपर से राशि के मालिक जब धन भाव में जाते हैं तो धन प्रॉपर्टी संबंधी, भूमि भवन वाहन संबंधी वृद्धि होती है। देखिए शनि ग्रह जिस भाव में बैठते हैं वहां की वृद्धि करते हैं। और शनि ग्रह की तीन दृष्टियां होती हैं, यानी कि तीसरी दृष्टि, सातवीं दृष्टि और दसवीं दृष्टि। तीसरी दृष्टि से देखते हैं चौथे भवन पे, सुख के भवन पे, भूमि भवन वाहन के सुखों में, और यहाँ पर मेष राशि बनती है। जब मेष राशि बनती है, शनि की जो है नीच राशि है ये मेष राशि, तो कहीं ना कहीं थोड़ा प्रॉपर्टी संबंधी आपको दिक्कतें हल्की फुल्की रहेगी, माता के स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं, घर में तनाव का माहौल रहेगा, क्योंकि कुछ समय बचा हुआ है शनि की साढ़े साती का। अगर आप जो उपाय मैं वीडियो के अंत में बताऊं उन उपायों को करेंगे तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। उन उन जातकों के लिए मैं बता रहा हूं जिनकी कुंडलियों में अच्छे योग नहीं है, तो मानसिक तनाव रहेगा, बिना वजह आप परिवार में उलझने पैदा होंगी आपकी वाणी के द्वारा।
स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं भी बनेंगी, या कोई आपको मित्र, कोई प्रिय व्यक्ति आपको धोखा दे जाए, ऐसा योग बनता है शनि की जब तृतीय दृष्टि सुख भाव पर पड़ती है। वैसे तो शनि का जो ये तृतीय भाव है, शनि का यहाँ पर बलवान माना जाता है शनि ग्रह, लेकिन तब भी यहाँ पर मेष राशि बनने से थोड़ा अपनी नीच राशि को दृष्टि मानने से शनि ग्रह यहाँ पर तनाव पैदा करते हैं। और सप्तम दृष्टि आयु भाव पर, वैसे शनि जो है अष्टम भाव पर जब भी दृष्टि देते हैं तो लाभप्रद रहता है। अचानक धन संपदा मिल जाना, अगर आप उपासनाएं करते हैं तो बढ़िया फायदा रहेगा। जो रिसर्च करता है उनके लिए बढ़िया रहेगा, जो गूढ़ ज्ञान अर्जित करना चाहते हैं उनके लिए बढ़िया रहेगा रहेगा। पीएचडी करने के लिए वालों के लिए बढ़िया रहेगा, विद्यार्थियों के लिए बढ़िया रहेगा, जो विदेश में जाना चाहते हैं उनके लिए बढ़िया रहेगा। और शनि की जो दसम दृष्टि है वो आपके लाभ भाव पर पड़ती है, यानी धन भाव पर पड़ती है। तो धन धन आपके पास आएगा, क्योंकि आपका शनि ग्रह आपकी राशि से द्वितीय भाव में, स्थिर लक्ष्मी के भाव में, धन के भाव में जब गोचर कर रहे हैं तो लाभ पर दृष्टि होने से शनि ग्रह आपको लाभ तो देंगे, लेकिन खर्चा आपका बढ़ेगा। देखिए प्रिय दर्शकों, स्वास्थ्य को लेकर तो हल्की फुल्की चिंताएं रहती हैं जब शनि की साढ़े साती आती है, कैरियर संबंधी भी दिक्कतें रहती है, और जो आप रोजगार बढ़ाना चाहते हैं उसमें भी थोड़ा हल्की फुल्की दिक्कतें रहती है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि मैं रोजगार को बढ़ाऊं 2023 में, तो आप उपाय करके अपने कारोबार कर सकते हैं, लेकिन अपने पार्टनर संबंधित थोड़ा सचेत रहना चाहिए। ऐसा नहीं कि अपने पार्टनर के पास आप सब कुछ छोड़ के चले जाएं मकर राशि वालों कि मेरे शनि ग्रह अब अंतिम पाए में है, तो अंतिम चरण में है, तो मुझे लाभप्रद कर देंगे, स्थिर लक्ष्मी देंगे, धन वैभव देंगे। लेकिन अगर आप विश्वास करते हैं किसी पर तो शत्रु पैदा भी होते हैं, वो आपकी संपदा को देखेंगे, आप पर नजर लग जाएगी। तो और साथ में वाणी के द्वारा, खान पान के द्वारा आप अपने स्वास्थ्य को बिगाड़ सकते हैं। भोग विलासिता में कम रहना, यानी कि मदिरा का सेवन नहीं करना है, धूम्रपान का सेवन कम करें, मांस का सेवन नहीं करना है। अगर ये ढाई वर्ष अगर आप अपने ऊपर कंट्रोल करेंगे मकर राशि वालों, तो आगे जा करके आपके लिए बढ़िया। पहले तो ये दौरान भी आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा। शनि ग्रह उन लोगों को फायदा देते हैं कि कुंभ राशि जो है शनि काल पुरुष की लाभ लाभ राशि है। उन लोगों को फायदा देते हैं जो अनुशासन में रहते हैं, जो नियम में रहते हैं, जो पूजा पाठ करते हैं, धर्म से जुड़ के काम करते हैं, उनके लिए बढ़िया रहता है। मैंने कई लोगों को देखा जिनकी शनि साढ़े सात रहने के बाद वो माला माल बन जाते हैं।
ऐसा नहीं शनि साढ़े साती सबको दंड ही देती है, ऐसा नहीं है। संसार में इतने सारे लोग रहते हैं तो न्याय व्यवस्था सबके घर में समन थोड़ी भेजती है, उन्हीं लोगों को समन भेजती है जो गलत काम करते हैं, जो क्राइम करते हैं, किसी को धोखा देते हैं, जल्दी पैसा कमाने की सोचते हैं यार, दो नंबर का काम कर जाते हैं। तो शनि ग्रह उन उन लोगों को दंड देने के लिए तैयार रहते हैं। देखिए प्रिय दर्शकों, ये मौसम है, जैसे सर्दी का मौसम है, आपने सर्दी के मौसम में स्वेटर पहननी बहुत ज़रूरी है और गर्मियों के मौसम में आपको पंखा चाहिए, कूलर चाहिए, एसी चाहिए। तो ऐसे ही जब भी ग्रह आता जाता है आपने घबराना नहीं है। लोग बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं कि बहुत बुरा होने वाला है मेरे साथ, ऐसा नहीं होता है। आपने उसके लिए उपाय करने हैं। ग्रहों से ऊपर भगवान है। अगर आप प्रभु के गुणानुवाद करते हैं, आकाशापतितम तोयम यदा गच्छति सागरम सर्वदेव नमस्कारम केशवम प्रति गच्छति, पापो हम पाप कर्मा हम पापात्मा पाप संभव त्राहि माम पुंडरीकाक्ष सर्व पाप हरो भव। अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हैं कि मैं मेरे समान कोई पापी नहीं है, आप एक्सेप्ट कर देते हैं कि मैं संसार के सभी देवताओं को प्रणाम करूंगा, ये नहीं चाहूंगा कि मैं इसको प्रणाम नहीं करूंगा क्योंकि मैं इनको नहीं मानता हूं, सबको प्रणाम करते हैं और भगवान नारायण की ओर शरणागति जाते हैं। ऐसे व्यक्ति जो अपने को भगवान पे छोड़ देते हैं, ऐसे व्यक्ति उनको ग्रह कोई कुछ भी नहीं बिगाड़ता है। जो अपने अनुशासन में चल रहे हैं, दिन भर अपना मेहनत कर रहे हैं, कारोबार कर रहे हैं, किसी के साथ गलत नहीं करते हैं, थोड़ी देर के लिए उनके लिए थोड़ा बहुत दिक्कत आती है, लेकिन उनके पास कोर्ट कचहरी के कोई भी कागज नहीं आते, वो अपने लगे रहते हैं, उनको पता ही नहीं चलता है कि कब शनि साढ़े सात निकल गई। तो ऐसे आपको घबराने की जरूरत नहीं, अगर आप उपाय करेंगे तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। लेकिन तब भी जब भी शनि की साढ़े साती किसी राशि पर रहती है तो तनावपूर्ण जीवन तो रहता ही है। और ऊपर से मकर राशि वालों के लिए स्वर्ण का पाया शनि ग्रह दे रहे हैं, यानी कि दंड व्यवस्था भी शनि ने रखी हुई है मकर राशि वालों के लिए जो अनुशासन में नहीं रहेंगे। देखिए कुछ समय बताता हूं जो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा 2023 में। प्रिय दर्शकों, जनवरी 17 जनवरी के बाद का समय जो है आपके लिए बढ़िया रहेगा। फरवरी 13 फरवरी तक, 13 फरवरी से और 14 मार्च का जो समय रहेगा थोड़ा चिंताजनक रहेगा, सावधान रहें। ऐसा विश्वास ना करें किसी अपने पार्टनर पर कि उसको अपने गले की चाबी भी दे के चले जाएं, अपना साम्राज्य के बारे में उसको बता दें कि भाई मैं ये ये प्लानिंग कर रहा हूँ, आगे ये रणनीति है मेरी, तो कहीं ना कहीं आप पर नज़र लगने का योग बनता है, क्योंकि सूर्य और शनि की युक्ति होगी एक साथ कुंभ राशि में, कुटुंब में, तो आपको दिक्कत पैदा होगी। क्योंकि स्त्री लक्ष्मी से जो पहले की प्रॉपर्टी है आपको उससे लाभ तो रहेगा 2023 में। ये हो सकता है आपको पुरानी प्रॉपर्टी बेचें और आपको लाभ हो जाए उस प्रॉपर्टी से मकर राशि वालों। तो ये दौरान आपने सचेत रहना है।
फिर मार्च ठीक रहेगा, अप्रैल आधा ठीक रहेगा, जब सूर्य ग्रह मेष राशि में गोचर करेंगे और वहाँ मेष राशि में राहु का गोचर भी रहेगा, साथ में सूर्य का गोचर, राहु का गोचर और देवगुरु बृहस्पति का गोचर, गुरु चांडाल योग भी बनेगा और ग्रहण दोष भी बनेगा। उसके ऊपर शनि की दृष्टि पड़ने से ये समय भी चिंताजनक रहेगा। थोड़े इस समय पे अपने काम काम जो प्लानिंग कर रहे हैं इस दौरान न करें। ये कहीं जाना है, यात्राएं करनी है, कोई शुभ काम करना है, थोड़ा रुक जाए, इस समय को निकलने दे, फिर बाद में आप अगले महीने कुछ काम करना है वो करें। वैसे आप 2023 में उन्नति करेंगे मेरे हिसाब से, मकर राशि वालों उन्नति का योग तो है। और फिर जो आगे मई का महीना रहेगा आधा, वो बढ़िया रहेगा। मई, जून, जुलाई, अगस्त तक बहुत बढ़िया रहेगा आपके लिए। अगस्त फिर 16 अगस्त के बाद 17 सितंबर के बीच में थोड़ा चिंता रहेगी, क्यों सूर्य ग्रह जब सिंह राशि में जाएंगे और अष्टम में रहेंगे आपकी राशि से या आपके लग्न से, और शनि की दृष्टि रहेगी अष्टम पे, तो यानी कुछ ना कुछ स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं रहेंगी, तनाव रहेगा, आ, किसी निकटवर्ती के साथ कुछ पंगा होने की आसार बनते हैं। तो वाणी पे मैंने पहले कहा, अब वाणी पे आप कंट्रोल रखें, अपना काम नियम पूर्वक करेंगे तो कुछ दिक्कत नहीं होगी। आगे जो समय रहेगा सितंबर से आगे बढ़िया रहेगा, अक्टूबर बढ़िया रहेगा आधा, अक्टूबर के बाद 16 अक्टूबर से लेकर के 17 दिसंबर का जो समय रहेगा, इस, इस बीच अभी थोड़ा बहुत चिंताएं रहेंगी, लेकिन आगे फिर आपके लिए लास्ट 2023 जो साल का अंत का समय होगा कुछ बढ़िया होगा। देखिए प्रिय दर्शकों, एकदम ग्रह आपको बढ़िया फल तो नहीं देता, जो पुराने रोग है या वो धीरे धीरे ही ठीक होते हैं। जब आप दवाई करते हैं या कुछ उपाय करते हैं तो धीरे धीरे ही कोई प्रॉब्लम दूर होती है और वो दूर अंत तक हो ही जाती है अगर आप लगे रहते हैं अपनी उपासना पर। अगर आप ये सोचते हैं कि बहुत टाइम से मैं कर रहा हूँ उपासनाएं, क्या होता है इस उपासनाएं, यानी कि आप गलत रास्ते पर जा रहे हो। और शनि ग्रह यही चाहते हैं आप अनुशासनहीनता करें और मैं उनको दंड दूं। देखिए आपने उपाय करने, उपाय ये करने हैं, आपने हनुमान जी की सेवा कर रहे हैं, पहले से आप कर रहे हैं, मुझे पता है मकर राशि वालों हनुमान जी की सेवा कर रहे हैं, मंगलवार को भी कर रहे हैं, शनिवार को लगे रहना, हनुमान चालीसा का पाठ करना है, शनिवार के दिन हनुमान जी को चोला चढ़ाना है और सुंदरकांड का पाठ करना है। हो सके तो आ, साथ में बीज मंत्रों का हनुमान जी के जप करें, पीपल वृक्ष की सेवा करें, समी वृक्ष की सेवा करें, शनिवार के दिन दिया लगाए पेड़ के पेड़ के पेड़ के जड़ पर तेल का दिया जलाए और समी के पेड़ को भी अपने घर में लगाएं, दक्षिण राइट हैंड पर लगाएं, घर के दरवाजे के आगे, वहाँ पर भी आप दिया लगाएं और वहाँ पर स्वच्छता रखें, समी के पेड़ पर भी और पीपल के वृक्ष पर भी। और साथ में भगवान शंकर की उपासना करें, भगवान जी के द्वादश ज्योतिर्लिंगों का पाठ करें, नित्य हनुमान चालीसा का नित्य पाठ करेंगे और गायों की सेवा करेंगे, अपने माता पिता की सेवा करेंगे, तो आपके लिए बहुत बढ़िया रहेगा 2023। माता रानी आपके सभी मनोरथ पूर्ण करे मकर राशि वालों। मैं इन्हीं शब्दों के साथ अभी मुझे अनुमति दीजिए। नमस्कार, जय माता दी।